नमस्कार, आज मैं बनाने जा रही हूँ खाजा, जिसके लिए मैंने यहाँ पे लिए दो कटोरी मैदा। आप कोई भी कटोरी का नाप ले सकते हैं, उसी कटोरी से मैंने वन फोर्थ कटोरी घी ऐड की है। नमक ऑप्शनल है। कई बार नहीं होता है कि मीठा खाने से मन बढ़ जाता है, आप इस तरह से हल्का सा नमक डाल दोगे तो खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। इस तरह से आपको मोइन देना है। ये चेक करने का तरीका है मोइन का कि आपका मोइन परफेक्ट है कि नहीं है। थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए मैं इसका एक स्मूथ डो तैयार कर लेती हूँ। हमें ज़्यादा पानी इसमें ऐड नहीं करना है। आप देख सकते हैं इसका एक स्मूथ डो तैयार हो चुका है। आटा तैयार है। मैं इसको रख देती हूँ दस मिनट रेस्ट पे। तब तक मैंने यहाँ पे लिए एक कटोरी चीनी। ये वही कटोरी है जिससे मैंने मैदा मापी थी, यानी हमें एक ही बर्तन से सारा नाप लेना है। गैस की फ्लेम ऑन, कढ़ाई चढ़ा दी है। इसमें मैं डाल रही हूँ चीनी, आधी कटोरी पानी। पलटे से इस तरह से हिलाते हुए हमें एक चाशनी बनानी है। गैस की फ्लेम फुल है। यहाँ पे मैं डाल रही हूँ केसर। केसर डालने से चाशनी का जो कलर है वो भी बहुत अच्छा आता है, इसका फ्लेवर भी बहुत अच्छा आता है, ये हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छी होती है। चाशनी चेक कर लेते हैं। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे कोई तार की चाशनी नहीं बनाई है। हल्का सा लगना चाहिए अंगुली पे चिपचिपा सा, बस हमें उतनी ही चाशनी तैयार करनी है। यहाँ पे मैंने घी लिया है, इसमें मैं डाल रही हूँ मैदा। एक चम्मच में मैदा ऐड कर रही हूँ। अच्छे से इसका एक बैटर तैयार करना है कुछ इस तरह से। इधर जो आटा है वो भी सेट हो चुका है। इस पर मैंने घी लगा लिया है। इसके मैंने पेड़े बना लिए हैं। ये न ज़्यादा मोटे हैं न बारीक है। इसकी मैं बना लेती हूँ नॉर्मल रोटी। मैं आपको दिखा देती हूँ, आप देख सकते हैं ना ये ज़्यादा मोटा है न पतला है। मैंने यहाँ पे पांच रोटियाँ बनाई है। एक रोटी मैं चकले पे लेके इस तरह से जो अभी बैटर बनाया था घी और मैदा वाला, वो मैं लगा रही हूँ इसके ऊपर। हाथ से इस तरह से मैं इसको फैला लेती हूँ अच्छे से। दूसरी रोटी इसके ऊपर, इसके ऊपर फिर से वही बैटर लगा देती हूँ मैदा वाला।
आप बनाइए ये। गर्मियों में शाम के टाइम सबको कुछ ना कुछ खाने को चाहिए। आप इस तरह से बना के रख सकते हैं। ये पंद्रह से बीस रोज़ तक ख़राब नहीं होता है। मैंने यहाँ पे पाँच रोटियाँ बनाई है। इस तरह से टाइट हमें रोल करना है। इसको हल्के हाथ से रोल नहीं करना है, नहीं तो इसमें हवा घुस जाएगी। फिर जब आप बनाओगे खाजा तो आपका खाजा जो है खुल जाएगा। आप देख सकते हैं मैंने इसका एक रोल बना लिया है इस तरह से। नाइफ़ की सहायता से मैं इसके आगे पीछे का जो हिस्सा है वो हटा देती हूँ और इसकी इस तरह से लोइयाँ बना लेती हूँ। साइज़ मैंने वही रखी है, ना मोटी ना पतली। ये हमें रोटियाँ नहीं बनानी है। आप देख सकते हैं मैंने इतनी पतली इसकी साइज़ रखी है। इस तरह से मैं हाथ से इसको दबा देती हूँ। लीजिए, सारे जो खाजा है वो बन के तैयार हो चुके हैं। गैस की फ्लेम ऑन, यहाँ पे मैंने चढ़ाया तेल। आप घी या तेल जो आपको पसंद हो उसमें आप तल सकते हैं। इसमें मैं जो मेरे खाजा है वो तल लेती हूँ। गैस की फ्लेम हमें फुल नहीं रखनी है, मीडियम आंच में ही हमें इसको तलना है। आप इस तरह से बनाइए, ये खाने में बहुत ही अच्छे लगते हैं। ये अलग अलग लेयर खुल जाती है इसकी, अलग नाश्ता है। आप बना के डिब्बे में भर के रख सकते हैं। पंद्रह से बीस रोज़ तक ये ख़राब भी नहीं हो सकते, बच्चों के भी फेवरेट है। आप देख सकते हैं तलने के बाद इसकी एक एक लेयर अलग अलग खुल चुकी है। मैं जो खाजा है वो निकाल लेती हूँ। इसी तरह से मैं सारे खाजा मैंने तल लिए। इधर जो चाशनी है वो भी तैयार हो चुकी है। मैं सारे खाजा इसमें ऐड कर देती हूँ। पलटे की सहायता से आप मैं इसके ऊपर इस तरह से चाशनी लगा देती हूँ ताकि चारों तरफ से चाशनी अच्छे से इस पर लग जाए। इस तरह से मैं एक एक खाजा निकाल लेती हूँ ताकि चाशनी बाहर ना निकले। ये बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही अच्छे बनते हैं। इसमें अच्छा खासा मोइन था तो ये बहुत ही सॉफ्ट भी बनेंगे, खाने में बहुत ही अच्छे देख सकते हैं, देखने में भी कितने अच्छे लगते हैं। आप इस तरह से बनाइए, खाइए। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक से।